हेलो दोस्तों, आप सभी को चिली तड़का में स्वागत है। आज हम बनाएंगे Hyderabadi chicken biryani. मेरा biryani तो बहुत ही टेस्टी बना है और आसानी से बन गया। आप मेरे वीडियो के अंत तक रहिए और मैं कैसे बना रही हूँ आप फॉलो कीजिए। अब शुरू करते हैं। मैंने 600 ग्राम चिकन को पहले से धोकर साफ कर लिया था। अब चिकन को मैरिनेट करेंगे। उसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ी चम्मच biryani मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच तीखी मिर्च पाउडर और स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। अब दो बड़ी चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे, दो तीन कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा पुदीने के पत्ते डालेंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें डालेंगे फ्रेश दही। मैंने डेढ़ सौ ग्राम दही डाला है और एक छोटा बाउल प्याज डालेंगे, फ्राई की हुई प्याज। जिस तेल में प्याज को फ्राई किए थे वही तेल डाला है, दो बड़ी चम्मच तेल डाला है। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा धनिया पत्ता डालकर अच्छे से मिला लेंगे। इसमें थोड़ा सा कंफर्ट नहीं हो रहा है, मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। जिसमें biryani को दम दूंगी उसी में ही ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। आप भी जिसमें biryani को दम देना है उसी में पहले से ही चिकन को मैरिनेट करके रख सकते हैं। ज़्यादा बर्तन गंदा करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि चिकन को और नहीं पकाना है, डायरेक्ट दम देना है। 600 ग्राम चिकन के लिए 500 ग्राम चावल लिया है। चावल को तीन चार बार अच्छे से धो लेंगे और पाँच से दस मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। 500 ग्राम चावल के लिए एक पतीले में तीन लीटर पानी लिया है चावल को पकाने के लिए। अब इसमें डालेंगे नमक, थोड़ा ज़्यादा नमक डालेंगे। नमक डालकर आप चेक कर सकते हैं। अब इसमें एक बड़ी चम्मच घी डालेंगे और एक तेज़पत्ता, थोड़ा खड़ा मसाला डालेंगे।
पानी में अच्छे से उबाल आने के बाद चावल को डालेंगे। अब पानी में उबाल आ गया है, चावल को डाल देंगे, जो भिगा के रखे थे डाल देंगे। फ्लेम को हाई रखेंगे, मीडियम टू हाई रखेंगे। चावल को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, कच्चा चिकन को ही हम दम देंगे, इसलिए चावल ज़्यादा पक गया तो biryani अच्छा नहीं बनेगा। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, जो चावल का पका हुआ पानी डालेंगे, दो करछी डाला है, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि चिकन से भी पानी निकलेगा। और पाँच मिनट में जितना चावल पका उसी को फास्ट लेयरिंग करेंगे। पाँच मिनट से फिफ्टी परसेंट ही चावल पका है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता और फ्राई किया हुआ प्याज डालेंगे और थोड़ा सा biryani मसाला छिड़क लेंगे। अब इसके ऊपर जो चावल का लेयरिंग करेंगे, पकने में सात मिनट हो गया है। फास्ट लेयरिंग से थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब जो चावल को लेयरिंग करेंगे, हम जो चिकन ना पका के कच्चा लिया है वो कच्चा नहीं रहेगा, अच्छे से पक जाएगा। आप जब biryani बनाएं एक मोटे तले की ही हांडी लें, नहीं तो नीचे से लग सकता है। अब इसके ऊपर थोड़ा धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता और फ्राई किए हुए प्याज डालेंगे। एक बड़ी चम्मच घी डालेंगे। थोड़ा सा केसर को पानी में दस मिनट से भिगो के रख दिया था, अब उसी को डाल देंगे। दो बड़ी चम्मच डाल देंगे। आप चाहे तो दूध में भी भिगो के रख सकते हैं। अब थोड़ा सा biryani मसाला छिड़क लेंगे और एक छोटी चम्मच केवड़ा वाटर डाल देंगे। अब इसको एक फॉइल पेपर से सील कर लेंगे। आप चाहे तो आटे से भी सील कर सकते हैं।
अब इसको अच्छे से सील करेंगे। आपको जब biryani बनाना है, आप एक मोटे तले की हांडी लें, अच्छा biryani बनेगा। अब इसको डायरेक्ट गैस पर 20 मिनट तक लो फ्लेम में पकाएंगे। आपका हांडी थोड़ा सा पतला है तो आप शुरू से एक लोहे के तावा पर भी रख सकते हैं। अब एक तावा रखेंगे, तावा के ऊपर 10 मिनट तक पकाएंगे हाई फ्लेम में। थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स हो गया है। अब गैस को ऑफ कर देंगे। देखेंगे हमारा biryani कैसा बना है। तुरंत कच्ची नहीं डालेंगे, पाँच मिनट के लिए खुला कर देंगे और उसके बाद साइड से निकालेंगे biryani को। देखिए कितना बढ़िया बना है मेरे biryani, बहुत ही परफेक्ट बना है, नीचे से भी नहीं लगा है। हम सर्व करेंगे, नीचे और नीचे का भाग और ऊपर का भाग मिलाकर ही सर्व करेंगे। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और Subscribe करना ना भूलिए। देखिए biryani बहुत ही परफेक्ट बना है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।